सब्सक्राइब करें और देखें एक दिल देहला देने वाली हॉरर स्टोरी बिना घबराए बेल आइकोन प्रेस करना ना भूले इस कहाने के लिखाग है विजेंद्र कुमार कर अमावस की वो काली रात अजीव सा सन्नाटा ओड़े लेटी हुई थी रात के ग्यारा बज रहे थे बीच बीच में कभी कुट्टों के बौकने या कभी उनके रोने की आवाज आती तो वो सन्नाटा भंग होता उस स्याह काली रात के अंदेरे में जब दुनिया नींद की आगोश में थी तब शमसान में स्थेट सबसे पुराने पीपल की पेड़ के नीचे कुछ हल चलो रही थी जिस शमसान में दिन में भी लोग आने से डरते हैं उस इक शमसान की पीपल पेड़ के नीचे 28-29 साल का एक नौजवान सूर्य कांथ बहुत ध्यान से कुछ तयायों में जुटा हुआ था उसके मुबाइल का टॉर्च जला हुआ था और उसने उसे एक पेड़ के नीचे एक पत्थर से टिका कर रखा था टॉर्च की रोशनी में वो खोदे जोले से कुछ चामगरी निकाल निकाल कर पेड़ के नीचे कठा कर रहा था कुछ ही दिर में वो अपने साथ लाह जोले का सारा समान जमीन पर निकाल चुका था शराब की बूतल, तेजगंद वाला इत्र, काला कपड़ा, दोएं, देप, आटा, कोईला, तेल, दो निम्भून जिसे लाल रंग में रंग दिया गया था एक काला मुर्गा, माचिस और एक लोहे की छूरी, चूरेकांद ने अपने सारे वस्त्रे की स्थान पर उतारे और नगना वस्ता में आ गया फिर उसने एंग गोला गेरा बनाना शुरू कर दिया सबसे पहले उसने आटे का गेरा बनाया, उसकी बाद कोईले का गेरा इस बीच में जिंगोर की आवाज आती, पेड़ पर कुछ जुगनु मन रहा रहे थे, ऐसा लग रहा था कि किसी ने पेड़ की डाली पर कोई बल बांद दिया हो, लेकिन सूरेकांद इन सब बातों से बेखबर, पूरी तलिंता से वो कर रहा था, जिसके लिए वो यहाँ आया था, सूरेकांद बहुत सा उधानी से अपने साथ लाए इत्रो को चारो दिशाओं में छड़क रहा था, फिर बचे इन इत्रो को उसने अपने बदन पर मल लिया, उस समय थोड़ी आवा चलने लगी थी, इसलिए दिपक जलाने में उसे दिक्कत हो रही थी, लेकिन त जिस से पहले दिपक को जलाया, फिर धोप को, उसका धुआ तुरंथ ही वहाँ फैलने लगा, फिर उसने दोहे की चाकू को ध्यान से देखा, मन ही मन कुछ बुदबुदाया, कुछ पलों के बाद पौपो की फरपड़ाट या वाज ने सननाटे को फिर से बंग किया, और वहाँ चा गई वही खामोशी, वो भी अब बिल्कुल शान्त हो गया था, उसकी आखे बंद थे, और वो साधना में लिन हो गया था पिछले एक सब्दा से, वो हर रात शमसान में आकर यही प्रक्रिया बार-बार किये जा रहा था हर रात, सभी सामग्रियों के साथ वो शमसान में आता, और आधी रात से साधना शुरू कर देता यह साधना सुबह के तीन बज़े तक चलती, फिर वो वापस अपने घर लोट जाता लेकिन अज़ जब उसने अपनी साधना समाब्त की, तो उसकी दिमाग में एक ही चीज़ चल रही थी कुछ नहीं हो रहा, कोई फाइदा नहीं इन सब का, सब गलत है, एक सबता हो गए लेकिन अब तक कोई अनुभाव नहीं हुआ मुझे, मैं कल से साधना के लिए नहीं आऊँगा सुर्यकांद का दहरिया जवाब दे रहा था, और इसका पहला कारण तो ये था, कि उसने जिस उमेद के साथ साधना शुरू की थे, उसका फर्लू से नहीं मिल रहा था, और दूसरा कारण था, पीपल के पिविड पर बहुत प्रेध पिशाच का विवास होता है, उनके प् बचने के लिए ही वो साधना के समय तीन घेरे बनाया करता, वो उनसे तो बच जाता, लेकिन रात को निकलने वाले कीड़े उसे लहुलुआन कर देते, वो साधना तो करता, लेकिन दर्द से वो बेचैन हो जाता, हर दिन उसका पुरा शरीर रक्त से बहर जाता, उन कीड़ सारी उमिदों पर पाने फिर गया था, क्योंकि एक सबताबाद भी उसके हाथ खाली थे, उसके हाथ की रिखाए अब भी उससे नाराज थे, अगले रोज वो साधना के लिए शमसान नहीं गया, लेकिन उसका नहीं जाना, उस पर एक बड़ी मुसीबत बन कर तूटा, आध रात उसके साथ तीन बार ऐसा ही गटा, उसे समझ नहीं आ रहा था, कि ये उसके साथ क्या हो रहा है, रात को डरते डरते वो किसी तरह सोया, सुबह जब उसके नीम खुली, तो उसके मुझ से बयानक चीष निकल गई, उसके शरीर पर एक भी कपड़े नहीं है, उसका पू उसके पूरे शरीर से खोन निकल रहा है, साथ ही उसके गाव पर मक्या बिन बिना रही है, वह एक तरफ से मक्यों को भगाता है, तो मक्या दूसरी तरफ जाकर बैठ जाती, उसके शरीर से निकला खोन, देरे देरे जमीन पर एकठा हो रहा था, उसके गाव पर मंडराने व और ये कान जोर से चीखता है लेकन ये क्या चीख के बाद उसकी नजर अपने शरीर पर जाती है तो वह देखता है कि वो तो बिलकुल ठीक है ना तो उसका शरीर बंदा हुआ है और ना ही उसके शरीर से खूनी निकल रहा है वह मक्षिया भी तो कहीं नजर नहीं आ रही थी अगली रात भी उसके साथ वही हुआ लेकिन इस रात का अनुबाव पिछली रात से भी बयानग था आधि रात के बाद उसे ऐसा लगा कि कोई स्त्री उसे लगातार गोरे जा रही है उस स्त्री के मूझ से रक्त की बूंदे टपक रही है मांस का एक टुकड़ा उस स्त्र के मुंग है और जब सुर्यकांद की नजर अपने सुरीर पर जाती है तो वो देखता है कि वो मांस का टुकड़ा उसे के शरीर से नोचा गया है जिसके कारण खुन के दार फोट पड़ी है उसके चादर उस खुन से बिख गई है दरद और देशत में आकर जब वो जोर से चिलाता है तो आस पास की साही चीज़े उसे फिर से सामान्य दिखाई देने लगती है लगातार गट रही है गटना है उसे पागल बना रही थी एक दिन जब वो उदास सा कमरे में बैठा अपने पंखे को गौर से देख रहा था तभी उसे कुछ याद आता है सोरे कांत को अपनी गलती का एसास होता है उस रात वह फिर से शमसान में साधना के लिए चला जाता है दो दिन तक उसके साथ कुछ नहीं गटता लेकिन तिसरी दिन से उसे ऐ हैं नहीं आता उसे ऐसास अब हर दिन होने लगा था कि कहीं ओरते उसके पास आकर बाते करती हैं लेकिन वो अपनी आँखें नहीं खोलता था साधना के कुछ दिन बीच जाते हैं एक रात उसे ये समझ में नहीं आता है कि मंत्र जाब के समय कोई औरती नहीं बलके सिर्फ एक औरत की आवाज उसके कानों में आ रही है जो उससे कह रही है ये सब क्यों कर रहा है तू मार दूँगी चला जा अभी चला जा यहां से तुझे पता नहीं तो क्या कर रहा है किसलिए कर रहा है तू मार दूँगी मैं तुझे सुरे कान्त डर से कापने लगता है लेकिन उसने अपने आँखें नहीं कोली और मंत्र जाब करता रहा अगले दिन से तो उसे वो आवाजे और भी तीच सुनाई देने लगी उसे ऐसा भी लगता कि एक साथ पाहिल की आवाजे आ रही है तो कभी चोड़ी होगी और उसे ये भी ऐसास होता कि उसकी पीट पर कोई अपने नाखून से खरूच रहा है कुछ महीने बाद अपने बड़ी से बंगले में बैठा सूरे कान शुनने में ताके जा रहा था उसके हाथ में सिग्रेट थी बीच बीच में वो उसका एक एक कस लगाता फिर वो कहीं खो जाता सब कुछ तो पालिया है मैंने यही चाहिए था ना मुझे लेकिन फिर भी यह अशांती कैसी है मेरे मन में क्यों ऐसा लगता है कि जेवे भरी है लेकिन अब भी मैं बिल्कुल खाली हूँ कुछ बैसा ही जैसे खाली पन कुछ महीने पहले था अगर आपके पास ऐसी ही कोई कहानी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में भीजे हम कोशिश करेंगे कि अगली अनिमेटेड स्टोरी आपके होगी कि अगली आपके पास आपके ये बॉक्स इंग है लुफ लुछ चारा आपके होगी